जय हो karolisarkar की, जय हो कामाख्या माता की, जय हो shiv Shakti Darbar की। बोलो राधा रमन हरि बोल। मेरा नाम हर्षिता गोला है, मैं बाबा की शिष्या हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि अभी रिसेंटली चार पाँच दिन पहले की बात है, मेरी मम्मी से बात हो रही थी घर पर। तो मम्मी ने मेरे को बताया कि मम्मी के मतलब मेरी मम्मी आंगनबाड़ी में है, तो मम्मी मेरे को बता रही थी जैसे उनका उनके जो सर मैडम है उन लोगों से उठना बैठना लगा रहता है, और जब इतनी एज के लोग होते हैं तो वो यही सारी बातें करते हैं धार्मिक एंड ऑल, है ना। तो क्या था कि कोई पंडित कास्ट के ही कोई एक अंकल थे, तो मम्मी के सर लगते हैं वो, तो वो यही सारी बातें बता रहे थे। तो मम्मी बता रही थी कि पता है उन्हें बहुत ज़्यादा ज्ञान था ऐसे वैसे, और वो जो संतोष गुरु जी हैं उनके बारे में भी कह रहे थे कुछ। तो वो बोले कि वो एक वो हैं, तो वो अंकल की बात बता रही थी, तो वो ऐसे करके कह रहे थे कि हाँ वो एक वो हैं कानपुर में bhadoriya ji. तो मम्मी ने कहा हाँ संतोष सिंह bhadoriya ji ऐसे करके। तो वो उन अंकल ने बोला गुरुजी के बारे में कि वो जो bhadoriya ji हैं वो तो अपना उन्हें tantra का ज्ञान है, तो वो अपने tantra से जो है लोगों का दुख हर लेते हैं और अपने ऊपर ले लेते हैं और लोगों से ऐसे पैसे वैसे ऐड करके व्यापार कर रहे हैं, ठीक है, ऐसे करके उन उन्होंने मम्मी को बोला। तो मम्मी ये बात मेरे को बताई, तो फिर मम्मी मम्मी तो यार अभी उनको भी डाउट आया, उनको भी शक हुआ दरबार के प्रति, और उन्हें भी उनकी बात काफ़ी हद तक सही लगी ऐसा करके, ठीक है। तो फिर मम्मी और मेरी बातचीत हुई, मैंने मम्मी को थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश की, तो फिर हम लोगों ने बातचीत मतलब करके फ़ोन रख दिया। मुझे रोना आया और मैं दुखी हुई कि यार मेरे घर वालों को क्यों नहीं आ रहा दरबार के प्रति आस्था विश्वास। मैं हर बारी मेरे साथ ऐसा होता है, लेकिन वही है कि यार अभी उन लोगों में निगेटिविटी है, या फिर से उन्होंने वो पूजा पाठ किया डीएनए अलग होने के बाद भी, तो भी मतलब वो गंदगी उन लोगों को। और फिर क्या है, जब वो दरबार के बारे में ज़्यादा अच्छे से जानते नहीं तो वो कहेंगे भी नहीं, है ना। तो फिर मैंने मैं बाबा को बोली, मैंने कहा बाबा ऐसे ऐसे देखो मम्मी से मेरी बात हुई और ऐसे ऐसे मेरे मन में भी आ गया, क्या है ये, क्या चल रहा है मुझे नहीं पता, मेरे डाउट्स क्लियर करो ऐसे करके। और देखना मम्मी क्या कभी आस्था नहीं रखेंगी, कभी विश्वास नहीं करेंगी दरबार पर। मेरा मन क्या हमेशा उनके साइड से खट्टा हो जाएगा कि बताओ मेरे मम्मी पापा दरबार के प्रति उन्हें सही से मतलब वो नहीं है, गलत समझते हैं दरबार को, ऐसा करके, ठीक है, मतलब डाउट की नज़र से देखते हैं। तो मैंने बाबा को बोला और फिर रो धो करके उसके बाद में मैं अपना जप करने के लिए बैठ गई। अब क्या हुआ, जब मैं जप कर रही थी, जप के दौरान ही मैं अपने मन में कुछ भी नहीं सोच रही थी, बस नॉर्मली जप कर रही थी। जप के दौरान ही मेरे माइंड में बाबा ने ऐसा डाला, क्योंकि मुझे पता है इतनी दूर की इतनी कोई पुरानी बात खुद ही उखड़ के आ रही है, तो ये सिर्फ बाबा की कृपा से हुआ, मेरी खुद की जानबूझ करके नहीं किया। तो मेरे को ध्यान आया, मैंने कुछ पाँच छः महीने से भी ज़्यादा हो गए, पाँच छः हाँ पाँच छः महीने ही हुए होंगे। पाँच छः महीने पहले मैंने एक वीडियो देखी थी, एक जर्मनी की आंटी थी और वो दरबार आई थी सिर्फ बाबा को धन्यवाद करने के लिए। उससे पहले वो कभी दरबार नहीं आई थी और उनके घुटने जो है ना बदलने के लिए डॉक्टर ने बोल दिया था कि उनसे उठा नहीं जाता था, बैठा नहीं जाता था। उन्होंने कैसे भी करके उन्हें दरबार के बारे में पता चला यूट्यूब पर और उन्होंने बाबा जब वो देखती गई देखती गई तो उन्हें दरबार के प्रति श्रद्धा आती गई और अपने जर्मनी में घर में बैठे बैठे ही उन्होंने दरबार के मतलब बाबा का, माँ का ध्यान करना शुरू कर दिया, उनको नमन करना शुरू कर दिया, उनकी पूजा पाठ करनी शुरू कर दिया और मतलब बाबा में आस्था रखने लगी, सबसे बड़ी बात। और उनकी ये जो घुटने बदलने वाली परेशानी थी वो जर्मनी में बैठे बैठे ठीक हो, हो गई थी, जबकि वो एक भी बार दरबार नहीं आई थी, है ना, जबकि वो एक भी बार दरबार नहीं आई थी। बस वो दरबार क्यों आई वहाँ से, जर्मनी से इंडिया सिर्फ इसलिए आई ठीक होने के बाद कि मैं बाबा को धन्यवाद करना चाहती हूँ कि मैं एक भी बार दरबार नहीं आई लेकिन उन्होंने मुझे ठीक कर दिया, ऐसे करके। अगर मुझे वो वीडियो मिलेगी तो मैं डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डालूँगी, मैं ढूँढने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो क्या है कि उन्होंने ऐसा बोला कि मैं सिर्फ दरबार और यहाँ के जो मैं हवन है वो हवन सिर्फ इसलिए करना चाहती हूँ क्योंकि मेरा मन है, बाकी मैं ठीक हो चुकी हूँ, मेरी सारी परेशानियाँ ठीक हो चुकी हैं, लेकिन मेरा मन है इसलिए मैं हवन करना चाहती हूँ और बाकी मैं ठीक हो चुकी हूँ, मैं सिर्फ दरबार को धन्यवाद करने आई हूँ कि मैं एक भी बार दरबार नहीं आई लेकिन मैं ठीक हो गई। तो यार चलो ठीक है, गुरुजी के सामने कोई आ रहा है, है ना, तभी तो वो उस पर तंत्र कर रहे हैं। अब वो जर्मनी में बैठी हुई गुरुजी को क्या मालूम कि कोई कैसे क्या बाबा का ध्यान कर रहा है, बाबा ही तो जाने कि कोई मेरा ध्यान कर रहा है। गुरुजी तो इतने बिजी रहते हैं कि भाई जब वो उनके सामने है उसका कष्ट हर लिए, चलो एक बार के लिए अगर माने भी, वो जैसे अंकल कह रहे थे कि उनके पास तंत्र का ज्ञान है तो वो लोगों का दुख हर लेते हैं और लोगों का कष्ट हर लेते हैं, अपने ऊपर ले लेते हैं। तो जब कोई उनके सामने आएगा तभी तो कर रहे हैं, ठीक है। जो लोग बैठे बिठाए घर में अपने ठीक हो जा रहे हैं उनका क्या कैसे हो रहा है। एक और भैया की मैंने वीडियो देखी थी, तो वो गुरु दीक्षा की लाइन में खड़े थे, तो फिर उन्होंने बताया था कि वो सिर्फ नमन प्रोसेस से, ठीक है, उन्होंने अपने घर में बैठे बैठे ही नमन किया था लॉकडाउन के टाइम में, और उन पर जो पेशी आती थी, जो भी उनके परेशानी थी और जो उनके कुछ सालों से पेट में परेशानी थी, वो सारी परेशानी सिर्फ नमन करते करते ठीक हो गई थी। घर पे बैठे बैठे वो एक भी बार दरबार नहीं आए थे लॉकडाउन के समय में, ठीक है। तो यार ऐसे और भी मतलब मेरे पास मैंने और भी ऐसी वीडियोस देखी जहाँ पर लोग बताते हैं कि हम एक भी बार दरबार नहीं आए थे और हमारी ये चीज़ ठीक हो गई। एक और मैंने देखा था, एक मुस्लिम परिवार था, तो लॉकडाउन के ही टाइम में मुस्लिम परिवार था, वो उनको साइटिका की प्रॉब्लम थी, पता नहीं क्या था, और उनके ना कमर में जो पैड रहता है बांधने के लिए कमरबंद, वो उनके बंधा रहता था। डॉक्टर ने कहा था कि ये खुलना नहीं चाहिए, ठीक है। वो जैसे उन्हें दरबार के प्रति आस्था आ गई, क्योंकि वो दरबार की वीडियोस लगातार देख रहे थे, है ना। तो जब उन्हें दरबार के प्रति आस्था आई, वो लॉकडाउन में ही अपनी वाइफ को लेके दरबार आ गए और तब गेट बंद रहते थे, किसी को एंट्री के लिए अलाउ नहीं था कि हाँ कोई दरबार अंदर आए, क्योंकि यार कोविड का टाइम था। तो क्या था कि उन्होंने सिर्फ दरबार के जो मेन गेट है उसको छुआ, पूरी आस्था से, पूरी श्रद्धा से बाबा को प्रणाम करा, बाबा को बोला कि बाबा अब जो हो आप हो, जैसे भी जो भी करके वो बोला। मुझे तो बहुत ज़्यादा भाव आया था जब मैंने उन अंकल की वीडियो देखी थी, लग रहा था कि यार इन अंकल को कितना भाव है, ठीक है। और उन्होंने वो जो कमर का पट्टा था उनका, वो वहीं पे वहीं उतार के डाल गए कि बाबा अब मुझे कोई, मैं यहीं डाल रहा हूँ, अब आप जानो। बोले कि मेरे कमर का दर्द ऐसे छू मंतर हो गया था कि मैं इतनी दूर बाइक चला के अकेला आया और अकेला गया पूरे स्वस्थ हो करके। जो मेरी कमर की मेन परेशानी थी वो मेरी एकदम ठीक हो गई थी कि मैं एक भी बार दरबार में अंदर कदम भी नहीं रखा था, सिर्फ बाहर से बाहर कि बाबा मैं तो ये गेट को मान करके ही आपको प्रणाम कर रहा हूँ, ऐसे करके, ठीक है। तो बताओ, वो तो ना तो गुरुजी से मिले ना बाबा के दर्शन किए, जो देखा यूट्यूब पर देखा, सिर्फ बाबा के प्रति आस्था और विश्वास आई तो यार वो लोग ठीक हो गए, ठीक है। चलो वो तो मुझे इसका आंसर जब करते करते मिल गया। मैंने हर बार का देखा है, जब भी मुझे कोई डाउट आता है मैं बाबा को बोलती हूँ और कर लेती हूँ सॉर्ट आउट, ठीक है। बाबा मुझे उसका आंसर दे देते हैं कैसे भी करके। अब देखो मैं आपको एक चीज़ बोलूँगी, अगर आपको भी दरबार के प्रति कोई प्रश्न आता है ना तो आप बाबा को बोलें। अगर मैं ही हूँ, ठीक है, अगर मुझे मतलब जैसे आप ही हैं, आप मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड हैं, जो भी आप वीडियो सुन रहे हैं या सुन रही हैं, आप मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड हैं, मेरे रिश्तेदार हैं या जो भी हैं, ठीक है। मुझे आपके बारे में कोई बात पता लगती है, वो गलत बात भी हो सकती है, सही बात भी हो सकती है। वैसे तो हम गलत बातों पर ही ज़्यादा मतलब वो अपना रिएक्शन देते हैं। तो मैं आप, अगर मैं आपको अच्छा मानती होंगी, आपने मेरे साथ पहले कभी अच्छा किया होगा, तो मैं आपको आकर के ना पूछूँगी कि क्या बात ऐसी ही है या मैंने ऐसा ऐसा सुना है, क्या ये सही बात है, ठीक है। तो मैं आपको आकर के पूछूँगी, अगर आ, हमारे रिलेशन पहले अच्छे रहे या जो भी आपको, अगर हम चाहते हैं कि हम इस इंसान को नहीं खोएं या हमें लगता है कि यार ये इस इंसान के बारे में बात सही नहीं है, हमने गलत बात सुनी है, तो हम इस तरीके से पूछते हैं। तो यार सेम अपना बाबा भी तो वही है, है ना। तो मैं, मेरे मन में कभी भी कुछ आता है तो मैं बाबा से ऐसी ही बात करती हूँ, बाबा मेरे मन में ये प्रश्न आया, आप प्लीज़ मुझे इसका आंसर दें, ठीक है। तो मैं आपको भी यही बोलूँगी। और हाँ, फिर उसके बाद क्या हुआ, दो दिन बाद आ, मेरे पास मम्मी की अगेन कॉल आई। तो फिर मैंने फिर मम्मी को बोला, मैंने कहा मम्मी पता है आपने उस दिन मेरे को ये बात कही थी, तो जब मैं जप करने बैठी तो मुझे ये ये चीज़ें ध्यान आई, तब मुझे ये लगा कि नहीं दरबार के बारे में जो ये बात कही जा रही है तो ये एकदम शत प्रतिशत गलत है। मैंने कहा चलो जो गुरुजी से मिल रहे हैं उनका कष्ट अपने ऊपर ले लेते हैं, लेकिन जो गुरुजी से मिले ही नहीं, जिन्होंने बाबा के एक भी बार दर्शन नहीं किए, जो जस्ट घरों में बैठे बैठे ठीक हो गए बाबा में आस्था और विश्वास करके, तो उनका किसने कष्ट हर लिया, ठीक है। वो तो गुरुजी के सामने भी नहीं आए, वो तो बाबा के सामने भी नहीं आए, ठीक है। तो ये एक मन से जिनके प्रति आप आस्था और विश्वास रखोगे तो वही वो आपके सुनेगा और करेगा। बाबा बस वही कर रहे हैं, ठीक है। बाबा को कोई जो जितना प्यार करेगा बाबा उससे सौ गुना ज़्यादा हमें वापस से प्यार करेंगे, ठीक है। तो मैंने मम्मी को ये चीज़ समझाई, तो फिर मम्मी, मेरा मन इस बात के लिए भी खट्टा था कि बताओ मेरे घर वाले कब बाबा के प्रति विश्वास करेंगे, कब उनमें आस्था रखेंगे। तो फिर मम्मी भी बड़ी खुश होकर बोली कि हाँ पता है सुबह भी मैंने ऐसी एक वीडियो देखी थी तो उसमें भी तो मेरा डाउट क्लियर हो गया, लेकिन पता नहीं उस दिन तो वो सर बोल रहे थे तो पता नहीं मेरे मन में भी शक सा आ गया था। तब मैं बड़ी खुश हुई कि चलो मेरी मम्मी का शक भी दूर हो गया ऐसे करके, क्योंकि बाबा ने उन्हें भी अपनी आंखों से कुछ सबूत दिखा दिया था। किसी वीडियो में उन्होंने कुछ देखा होगा तो उन्होंने मुझे यही बताने के लिए कॉल किया था। तो मतलब मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि बाबा ने मेरा शक तो दूर किया ही किया, साथ में मेरी मम्मी का भी शक दूर किया। तो अगर आपके भी कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस हैं तो प्लीज़ आप ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही। जय हो karoli sarkar की, जय हो कामाख्या माता की, जय हो shiv shakti darbar की। बोलो राधा रमण हरि बोल।